प्रिय मित्रों, इस नवरात्रि में हम अपने घर में कैसे हवन करें, आइए हम घरेलू हवन की विधि के बारे में आपको बताते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। पुराणों के अनुसार हवन अथवा यज्ञ भारतीय परंपरा अनुसार हिंदू धर्म में शुद्धिकरण का एक कर्मकांड है। कुंड में अग्नि के माध्यम से देवता के निकट हवि पहुँचाने की प्रक्रिया को यज्ञ कहते हैं। हवि, हव्य अथवा हविष्य वे पदार्थ हैं जिनकी अग्नि में आहुति दी जाती है, जो अग्नि में डाले जाते हैं। हवन कुंड का अर्थ है हवन की अग्नि का निवास स्थान। हवन कुंड में अग्नि प्रज्वलित करने के पश्चात इस पवित्र अग्नि में फल, शहद, घी, काष्ठ इत्यादि पदार्थों की आहुति दी दी जाती है। ऐसे माना जाता है कि यदि आप आस, आपके आसपास किसी बुरी आत्मा इत्यादि का प्रभाव है तो हवन प्रक्रिया आपको इससे मुक्ति दिलाती है और इससे आपको स्वास्थ्य एवं समृद्धि बढ़ती है। इसके लिए ही हवन किया जाता है। नवरात्रि के पावन पर्व पर अष्टमी नवमी तिथि को हवन करने का विशेष महत्व है। अतः अगर आप घर पर ही सरल रीति से हवन करना चाहते हैं तो आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम आपको बताते हैं कि घर में हवन करने की आसान विधि क्या है और इस विधि से हवन करने के साथ आप नवरात्रि पूजन को पूर्णता प्रदान कर सकते हैं। प्राचीन काल में पहले कितना बड़ा हवन कुंड होता था। प्राचीन काल में कुंड चौकोर खोदे जाते थे, उसकी लंबाई चौड़ाई समान होती थी। यह इसलिए उन दिनों किया जाता था कि उस समय भरपूर समिधाएँ उपयोग में आती थी, घी और सामग्री की कोई कमी नहीं थी और अग्नि की भी प्रचंडता अधिक रहती थी। इसलिए नियंत्रण रखने के लिए, अग्नि को नियंत्रण रखने के लिए भूमि के भीतर अधिक अधिक जगह रहना आवश्यक होता था। उस स्थिति में चौकोर कुंड ही उपयुक्त थे, पर आज समिधा, घी, सामग्री सभी में महँगाई के कारण लोग किफायत करते हैं, कम डालते हैं। ऐसी दशा में चौकोर कुंड में थोड़ी ही अग्नि जल पाती है और वह ऊपर अच्छी तरह दिखाई भी नहीं पड़ती है। ऊपर तक भरकर भी वे नहीं जाते तो अच्छे नहीं लगते हैं। अतएव आज की स्थिति में कुंड इस प्रकार बना बनने चाहिए कि बाहर से चौकोर रहे और लंबाई, चौड़ाई और गहराई बराबर हो। हवन के धुएँ से प्राण में संजीवनी शक्ति का संचार होता है। हवन के माध्यम से बीमारियों से छुटकारा मिलता है, जिसका वर्णन ऋग्वेद में किया गया है। हवन की सामग्री में आम की लकड़ी, बेल, नीम नीम, पलाश का पौधा, देवदार की जड़, गुल्लर की छाल और पत्ती, पीपल की छाल और तना, बेर, आम की पत्ती और तना, चंदन की लकड़ी, तिल, जामुन की कोमल पत्ती, अश्वगंधा की जड़, लौंग, चावल, कपूर, ब्राह्मी, बहेरा का फल और हर्रे तथा घी, शक्कर, जौ, तिल, गूगल, लोभान, इलायची एवं अन्य वनस्पतियों का उपयोग किया जाता है। हवन के लिए गाय के गोबर से बनी छोटी छोटी कटोरिया या उपला घी में डुबोकर डाले जाते हैं। हवन से हर प्रकार के लगभग 95 परसेंट माने पंचानवे प्रतिशत जीवाणुओं का नाश होता है। अतः घर की शुद्धि तथा सेहत के लिए प्रत्येक घर में हवन करना चाहिए। हवन के साथ कोई मंत्र का जाप करने से सकारात्मक ध्वनि तरंगित होती है और शरीर में ऊर्जा का संचार होता है। अतः कोई भी मंत्र सुविधा अनुसार हम बोल सकते हैं। हवन करने से पहले पूर्ण स्वच्छता का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले रोज की पूजा करने के बाद अग्नि स्थापना करनी चाहिए, फिर आम की चौकोर लकड़ी लगाकर कपूर रखकर जला देना चाहिए। उसके बाद इन मंत्रों से हवन करना चाहिए। ओम आग्नेय नमः स्वाहा, ओम अग्नि देवताभ्यो नमः स्वाहा, ओम गणेशाय नमः स्वाहा, ओम गौर्याय नमः स्वाहा, ओम नवग्रहाय नमः स्वाहा, ओम दुर्गाय नमः स्वाहा, ओम महाकालिकाय नमः स्वाहा, ओम हनुमते नमः स्वाहा, ओम भैरवाय नमः स्वाहा, ओम कुलदेवताय नमः स्वाहा, ओम स्थान देवताय नमः स्वाहा, ओम ब्रह्माय नमः स्वाहा, ओम विष्णवे नमः स्वाहा, ओम शिवाय नमः स्वाहा, ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा दात्री स्वाहा स्वादा नमस्तुते स्वाहा। ओम ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानुचदे भूमि सुतो बुधश्च गुरुश्च शक्रे शुक्रे शनि राहु केतु सर्वे ग्रह शांति करः स्वाहा। ओम गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वर गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः स्वाहा। ओम त्र्यंबका जामहे सुगंधि पुष्टिवर्धनम के बंधनात् मृत्यु मुक्षमामृता मृत्युंजय नमः स्वाहा। ओम शरणागत दीर्नाथ परित्राण परायणे सर्व अस्थार्थी हरिदेवी नारायणी नमस्तुते। हवन के बाद गोला में कलावा बांधकर फिर चाकू से काटकर ऊपर के भाग में सिंदूर लगाकर घी भरकर उस पर चढ़ा देना चाहिए, जिसे ओली कहते हैं। फिर पूर्ण आहुति नारियल में छेद कर घी भरकर लाल तुल लपेट कर धागा बांधकर पान सुपारी लौंग जायफल बतासा अन्न प्रसाद रखकर पूर्ण आहुति मंत्र बोले। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेव विशिष्यते स्वाहा। पूर्ण आहुति के बाद यथाशक्ति दक्षिणा माता के पास रख देना चाहिए। फिर परिवार सहित आरती करके अपने द्वारा हुए अपराधों के लिए क्षमा याचना करना चाहिए।
तत्पश्चात अपने ऊपर किसी से एक रुपया उतरवा कर किसी व्यक्ति को दे देना चाहिए। इस तरह आप सरल रीति से घर पर हवन संपन्न करके और पुण्य के भागी बन सकते हैं। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसे लगी कमेंट में बताइएगा।